नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। क्या इस समय आप Oman में आना चाहते हो, चाहे वो इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल या किसी और कंट्री के रहने वाले हो, कोई भी कंट्री के रहने वाले हो, आप Oman में आना चाहते हो तो आपको मालूम होना चाहिए कि Oman में बहुत ही बड़े बदले बड़े बड़े बदलाव किए गए जो कि आपसे रिलेटेड है। जो मतलब ट्रेवल करना चाहता उनसे खासा रिलेटेड है जो Oman में आना चाहते हैं, क्योंकि क्वारंटाइन रूल को लेकर है। क्वारंटाइन रूल में Oman की सरकार ने बहुत ही बड़ा बदलाव किया है, तो पूरा मैं बताऊंगा, आपके साथ शेयर करूंगा। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर दे, साथ ही वीडियो को लाइक कर दे। सबसे पहले बता दें कि Oman supreme committee ने यह डिसीजन क्यों लिया, क्योंकि आपको बता दें यहाँ पे जो क्वारंटाइन का रूल होता था वो बहुत सारे लोग मतलब इधर उधर गलत तरीके से ब्रेसलेट से छेड़खानी करके या ब्रेसलेट को किसी जगह रख देना, ऐसे मतलब बहुत सारे मतलब गलत तरीके से उससे मतलब वो करना, जिसके लिए Oman supreme committee ने आप ही के ऊपर ही इसका बोझ पड़ेगा। क्योंकि आप आओगे Muscat airport पे, Muscat airport पे भी नहीं आ पाओगे, जैसे आप किसी भी कंट्री के रहने वाले हो, मान लीजिए कोई भी कंट्री के रहने वाले हो, आपको होटल बुक करके ही आना पड़ेगा, जो कि सभी एयरलाइंसों को भी बताया गया, चाहे वो Oman Air हो गई, सलाम एयर हो गई या और, और कंट्री की एयरलाइंस हो गई, जैसे आपकी कंट्री की प्राइवेट एयरलाइन हो गई या नेशनल एयरलाइन हो गई, सभी को एडवाइस जारी किया गया, जो कि Oman की सरकार ने बहुत ही बड़ा फैसला लिया। अगर जो बात करें यहाँ पे जैसे आप आना चाहते हो तो आज तो है पंद्रह फरवरी, पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस और आज से ही ये लागू हो चुका है। नया रूल, नया रूल जो क्वारंटाइन का है वो आज से ही लागू हो चुका है, जो कि आपको बता दें यहाँ पे अगर जो बात कर लूँ, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले स्वयं के खर्चे पे, जी हाँ स्वयं के खर्चे पे हवाई अड्डे पे आपको माध्यम सल्तनत में अलग मतलब अलग, जैसे क्या होता था पहले होम क्वारंटाइन होता था, लेकिन अब उसको बदल दिया गया, अब आपको लाजमी होटल में रहना पड़ेगा, वो भी एक दो दिन नहीं, पूरे एक हफ्ता। एक हफ्ता में मतलब आपको वहाँ पे होटल, किसी भी होटल में रह सकते हो। ऐसा नहीं है कि मतलब आपके जैसे आपके रिलेटिव्स आपको जानकारी है, आपके मतलब सस्ता होटल आप जानते हो तो वो भी बुक कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये ज़रूरी नहीं कि जो सब मतलब कुछ नंबर भी जारी किया गया था कि वही नंबर वही होटल बुक कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी होटल आपके नज़दीकी होगा या आपके फ़ायदे में जो भी आप बजट के हिसाब से आप अपना देख के मतलब बुक कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो होटल हो गया। वहीं बात करें यहाँ पे मतलब सब किसी भी होटल के आप मतलब बुक कर लो, ये तो मैंने पहले बता दिया। अगर जो बात करें यहाँ पे तकरीबन मेरे हिसाब से तो हंड्रेड रियाल तकरीबन में भी हंड्रेड रियाल का फटका आपके ऊपर लगेगा ही। आपको बता दें कि जैसे ये हो गया ये, ये और ये मतलब ये रूल, अब भाई इंश्योरेंस, इंश्योरेंस भी आपको करा के आना पड़ेगा अपने ही कंट्री से। मतलब जैसे आप Oman में आने वाले हो तो इंटरनेशनल एक मंथ का को मतलब इंश्योरेंस करा के ही आना, ऐसा नहीं कि खाली हाथ आप आओगे। और पीसीआर टेस्ट तो आपको लाना ही पड़ेगा, ये तो ऑलरेडी ये सब तो आपको मालूम होगा ना। केवल बदलाव किया गया क्वारंटाइन के रूल में बस। अब पहले हो, होम को था, अब इसको होटल कर दिया गया, जो कि काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा आप सभी का भाई, क्योंकि जो लोग आने वाले हैं नब्बे सौ रियाल का लाजिमी है, मेरे जानकारी में मैक्सिमम इतना लगेगा ही लगेगा। तो ये थी अपडेट। कोई क्वेश्चन होगा तो वीडियो के नीचे जरूर कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नमस्कार।